अस्सलाम वालेकुम friends and welcome back another video. उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे, खुशहाल होंगे, मज़े में होंगे। तो एक दफ़ा फिर से न्यू व्लॉग में, ब्रांड न्यू व्लॉग में आपको करते हैं वेलकम. तो हमारा आज का जो व्लॉग है वो आपको ऊपर देख के पता चल गया होगा, container house जो कि इस टाइम आप देख सकते हैं मेरे पीछे है, जिसको हम camper हाउस यानी कि अमेरिका में इसको camper कहा जाता है, camper हाउस या container house, इसको हम कुछ भी कह सकते हैं। तो ये जो मोस्टली जो है ना, ये शहरों से जो थोड़े दूर एरियाज़ होते हैं ना, लाइक अगर हम पाकिस्तानी ज़ुबान में बोलें तो जो गांव टाइप एरिया ये मोस्टली उधर रखे जाते हैं, ठीक है। और क्योंकि शहरों में इतनी जगह नहीं होती और ये शौकीन लोगों ने रखे होते हैं, जब वो लॉन्ग ट्रैवलिंग के लिए कहीं पे जाते हैं वो अपनी गाड़ी के साथ इसको जोड़ते हैं और इसको ले जाते हैं। तो इसको वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको दिखाते हैं, टूर करवाते हैं camper हाउस का। शायद आप में से बहुत से लोगों ने इसको पहली दफ़ा देखना हो या पहले ना देखा हो। तो चले वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसकी बाहर से लुक। ये कुछ इसमें बड़े साइज़ होते हैं और कुछ छोटे होते हैं, ठीक है। ये साइज़ बड़ा है। सबसे पहले ये इसका वो पोर्शन है जिसको गाड़ी के साथ बांधा जाता है। ये इसके पीछे बैटरी है और ये इसके पीछे दो सिलेंडर हैं गैस वाले, जिसको आप देख सकते हैं। और ये क्यों है ये मैं आपको बाद बाद में बताता हूँ, ठीक है। ये जैक इधर से उतर जाता है, इधर ये जैक लगे हुए हैं, ये दोनों साइडों पे टायर हैं और इसके बाद ये एंट्रेंस है। ये बाहर शेड लगी हुई है बारिश वगैरह के लिए और ये इसकी मेन एंट्रेंस है। ऐसे ही चार टायर इस तरफ हैं, दो इधर और दो उधर, और दो टायर इसके पीछे लगते हैं, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया था इसका साइज़ थोड़ा बड़ा है। अब इसकी चलते हैं जी बैक साइड पे। ये एक इसकी लगी हुई है स्टपनी और एक्स्ट्रा टायर जिसको हम बोलते हैं, ये इसकी कंपनी है। और ये देख सकते हैं आप कंटेनर से ये इतना हिस्सा बाहर है, ये अंदर हो जाता है, यानी कि जब आपने ड्राइव के लिए जाना होता है तो ये हिस्सा अंदर हो जाता है। एक ये है और एक जो है ना दूसरी साइड पे है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसकी ओवरऑल जो है ना इसकी पूरी लुक है एक साइड की। दूसरी साइड पे लेके चलता हूँ आपको। ये इसका इलेक्ट्रिसिटी के लिए ये प्लग इन किया हुआ है, जब आपने कहीं पे रुकना हो इसको जो है ना बिजली दे के, यानी कि इस तरह भी चला सकते हैं और बैटरी से भी चला सकते हैं। ये अब इसकी हम आ गए हैं दूसरी साइड पे, सेम इसी तरह ये इधर से बाहर है, ये भी अंदर होता है और सेम वो भी उसी तरह बाहर है। ये जब ड्राइव करने होता है तो ये हिस्से जो है ना तीनों जो है ये अंदर हो जाते हैं, क्लोज हो जाते हैं और अंदर से ये थोड़ा छोटा हो जाता है। तो अब हम चलते हैं अंदर, अंदर जाके इसकी आपको जो है ना लुक दिखाते हैं, अंदर से विज़िट करवाते हैं कैसा है। ये जिसके तीन स्टेप लगे हुए हैं और ये डोर है एक, और एक ये आगे जो है ये जाली का दरवाज़ा लगा हुआ है। तो अंदर चलते हैं। तो जी अब हम हो गए हैं camper के अंदर एंटर। जैसे आप देख सकते हैं ये मेरे पीछे मेन इसकी एंट्रेंस है, साथ ही ये इसके की स्टैंड दिया गया है और थोड़ी सी आगे आके इस तरफ डाइनिंग एरिया एक छोटा सा तीन से चार लोगों के लिए, जो इसके ऊपर ये लाइट भी लगाई गई है। इसको आप स्टडी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, खाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। एक इसकी ये विंडो है और एक इसकी ये विंडो है और साथ ही थोड़ी सी ये आगे स्पेस आके इस तरफ एक रिलैक्सिंग के साथ सोफ़ा पड़ा हुआ है रिलैक्स करने के लिए।
सेम इसी तरह दो विंडोज़ इधर हैं और इधर कबर्ड वगैरह है, ठीक है। अगर आपने कोई छोटा मोटा सामान वगैरह रखना है तो। और ये इधर से लेके इधर तक ये वो वाला हिस्सा है जो मैंने वीडियो में सबसे पहले आपको बताया था कि ये इधर से इधर तक जो है ना अंदर हो जाता है। तो इसके बाद हम आ जाते हैं सामनी साइड पे। सामनी साइड पे ये एक देख सकते हैं आप, ये इसकी मेन वॉल है जिसके नीचे वो एक्वेरियम या फायरवर्क के लिए बना हुआ है और ये इसका जो है एलसीडी वाला एरिया, ठीक है। इसी तरह इधर भी साथ कबर्ड वगैरह दिए गए हैं अगर आपने कुछ सामान वगैरह रखना है। और इस तरफ आके इसका मल्टीमीडिया सिस्टम है, ये जो कि पूरे camper में, ये मैं आपको छत पे दिखा सकूँ अगर, जैसे ये लगा हुआ है, ये लगा हुआ है, इसी तरह उधर लगा हुआ है पूरे camper में, यानी कि इसकी साउंड सिस्टम है, आपने अगर म्यूज़िक वगैरह प्ले करना है, इसी तरह इसके स्पीकर बाहर भी लगे हुए हैं। तो अब इस तरफ आते हैं जी, एलसीडी के बाद आ जाता है ये वाला एरिया, ठीक है। ये सोफ़ा सिटिंग है, दो बंदों के लिए बनी हुई है। इसके ऊपर भी सेम इसी तरह कबर्ड जो है ना बने हुए हैं, काफ़ी स्पेस सेविंग इन्होंने करके बनाया हुआ है। और इसके साथ आ जाता है जी ये फ्रिज है, ये फ्रीज़र है ऊपर, ठीक है। और ये नीचे आ जाती है जी फ्रिज। ऐसे ही फ्रिज के बाद यहाँ पे हमारा साथ ही आ जाता है किचन, ठीक है। किचन में तीन चूल्हे हैं, ये गैस ये गैस वाले तीन चूल्हे हैं जिसके लिए बाहर सिलेंडर लगा हुआ था और वह मैंने आपको बताया था, अंदर जाके बताता हूँ, वो इसीलिए था। और ऐसे ही इसके ऊपर भी एक कबर्ड है और ये माइक्रोवेव दिया गया है अपना कोई अगर आपने खाना वगैरह travelling में गर्म करना है। इसके इधर एक लाइट है ऊपर और एक इसका वो एग्जॉस्ट लगा हुआ है। ऐसे ही इसके बाद थोड़ी सी आगे हम चले जाते हैं तो इस तरफ आ जाता है जी अगेन वही कबर्ड वाला एरिया, ऊपर कुछ कबर्ड दिए गए हैं काफ़ी अच्छी स्पेस के साथ। अगर आपने कुछ यहाँ पे सामान वगैरह रखना है तो आप रख सकते हैं। इस तरफ आगे जी एक शेल्फ़ है, ये नीचे इसके कबर्ड है, ड्रॉर वगैरह है, ये सिंक है, इसका आपका किचन का बेसिकली सिंक बन जाता है। और इसके नीचे भी वो कबर्ड वगैरह हैं और सेम इसी तरह चूल्हे के नीचे भी कबर्ड वगैरह हैं। ये नीचे ओवन है और ये ड्रॉर्स वगैरह हैं और ये कबर्ड है। अच्छा, इसी तरह इसके बाद आ जाता है जी ये इसका इलेक्ट्रिसिटी का कंट्रोल है पूरा। ये लाइट्स है, अगर मैं ये ऑफ़ कुछ करके दिखाऊं, इधर बटन नीचे को करने से लाइट ऑफ होती है और ऊपर करने से ऑन होती है। ये इसका देख सकते हैं, ये लाइट फ़िलहाल बंद है, ये ऑन है। इसी तरह इसकी लाइट है तो वो अलग है। ये चेयर है जो इसकी लाइट ऊपर लगी हुई है, ये इलेक्ट्रिकल चेयर है। और नीचे अगर आप फ्लोर देख सकते हैं, ये वुडन फ्लोर लगा हुआ है सारा। ये ऊपर इसका एसी आ जाता है, एसी इसका कूलिंग और हीटिंग सिस्टम इसी तरह ये छोटे छोटे लगे हुए हैं और एक इधर लगा हुआ है हीटिंग सिस्टम का। और पानी वगैरह गर्म करने के लिए दोनों ऑप्शन मौजूद है। अगर आप इसको गैस के साथ करना चाहते हैं, गैस के साथ, हीटर के साथ करना चाहते हैं, इलेक्ट्रिसिटी के साथ करना चाहते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी के साथ। ये ऊपर लाइटें दी गई हुई हैं बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, ये सारा वुडन काम है। और इस तरफ आ जाते हैं जी, ये है जी हमारा गीज़र का पानी ऑन करने के लिए गर्म और ये ऑफ़ करने के लिए, ठीक है। ये एसी का सिस्टम है, एसी हीट और कूल का सिस्टम है टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए। और इस तरफ एक बड़ा वॉशरूम डिसेंट सा दिया गया है, बहुत बड़ा नहीं है और ना ही बहुत छोटा है। अगर आपने इस तरफ देखें, इसके एक वो लगी हुई है, एक टॉयलेट सीट है और एक नहाने के लिए शावर लेने के लिए। तो अब आपको लेके चलते हैं इसके। हाँ, मैं पहले ये बता रहा था, जो फर्स्ट पे हमने दूसरी साइड पे जाके देखा था, ये हिस्सा जो बाहर होता है और जब ट्रैवलिंग करते हैं तो ये थोड़ा क्लोज होके इधर तक आ जाता है। दूसरा ये है, ये क्लोज होके थोड़ा सा इधर तक आ जाता है, ठीक है। ये यानी कि ये मूव होने वाली चीज़ें नहीं हैं, ये पक्की हैं। और ये जो टेबल वगैरह लगे हुए हैं, ये जो सोफ़ाज़ हैं, ये हिलते नहीं हैं, ये पक्की हैं। इसका फ्लोर ही मूव होता है। ये नीचे कोक स्प्राइट पड़ी है। और अब आते हैं जी अपने बेडरूम में, जो इसका बेडरूम होता है। ये इसका बेडरूम है, ये क्वीन साइज़ बेड है इधर, ठीक है। और एक अच्छा खासा बेड है, एक दो लोगों दो लोगों के लिए तो ठीक ठाक है। और इसका ये एक एरिया, ये विंडो है, ये सामने आ जाता है जी इसका क्लोजेट। क्लोजेट में अपने जो भी किसी ने सामान वगैरह अपना रखना है, काफ़ी बड़ा है। और ये अंदर से इसकी वो साइड बन जाती है जो कि गाड़ी के साथ आगे अटैच होने वाली है, ठीक है। और दूसरी जो दूसरी साइड पे जो सबसे पहले पीछे होने वाला हिस्सा था वो ये था बेड का, ये इस तरफ मूव होता है। ये आपको मैं जो है ना बेडरूम पूरा ये इसका व्यू है, ये क्वीन साइड बेड है और ये इसका पूरा व्यू है। और ये है जी सारा camper, आप, आप देख सकते हैं इसकी ओवरऑल लुक, आपको अब आइडिया हो गया होगा। इधर से हम एंटर होते हैं, इस तरफ सारा ये है इसका किचन एरिया है और साथ ही सिटिंग के लिए है ये सोफ़ा लगा हुआ है। और ये पीछे एलसीडी है, ऐसे ये डाइनिंग एरिया है। और इसके बाद हम जो है ये इसकी बाहर का आ गया सीन, ठीक है। इधर से एंटर होते हैं और ये जी इसका बेडरूम है। तो ये था जी camper हाउस। तो जी इधर से हम आ गए हैं बाहर। Camper हाउस हमने आपको दिखाया, विज़िट करवाया। ये मेरे पीछे आप देख सकते हैं एक दफ़ा फिर से ये इसकी बाहर की लुक है। ये भी सारा इलेक्ट्रिसिटी से कंट्रोल होता है, ये इसका शेड वगैरह। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक रखिए अपना ख्याल और चैनल को करें सब्सक्राइब। नई नई चीज़ों के साथ आपको मिलते रहेंगे। अल्लाह हाफिज़।